Hello and welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही स्पेशल नॉर्थ इंडियन डिश जिसका नाम है गोईठा। एक कटोरी चने की दाल एंड एक कटोरी उड़द की दाल। इसके साथ आपको चाहिए चावल का आटा। तो लेट्स गेट स्टार्टेड.
इसके लिए मैंने लिया है एक कटोरी चने की दाल एंड एक कटोरी उड़द की दाल। इन दोनों दाल को मैंने टू आवर्स के लिए पानी में सोक किया था। अब गोईठे के मिक्सचर के लिए मैं एक मिक्सर ग्राइंडर में उड़द की दाल, चने की दाल, मिक्सर में मैं जो भी इंग्रेडिएंट्स डालूँगी इन सारे स्टेप्स को अच्छे से फॉलो करें। अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच नमक, एक या दो चम्मच जीरा, दो ग्रीन चिलीज, अगर आपको स्पाइसी चाहिए तो यू कैन ऐड थ्री, थोड़ी सी लहसुन एंड थोड़ी सी अदरक। अब एक मिक्सर ग्राइंडर में मैं इन सारे इंग्रेडिएंट्स की एक फ़ाइन पेस्ट बनाऊँगी। तो आप देख सकते हैं कि गोईठे की जो फाइन पेस्ट है वो एकदम परफेक्ट बनी है। तो इस प्रपोर्शन के साथ आप अप्रॉक्सीमेटली एट टू नाइन गोईठा आराम से बना सकते हैं। गोईठे के डो के लिए मैंने लिया है एक कटोरी चावल का आटा। इसमें मैं डालने वाली हूँ आधी कटोरी नॉर्मल आटा और एक चम्मच सॉल्ट डाल के इसे नॉर्मल रोटी के आटे की तरह मैं आटे को सानने वाली हूँ। गोईठा एक नॉर्थ इंडियन रेसिपी है एंड अगर आप नॉर्थ से बिलोंग करते हैं तो आपको गोईठा ज़रूर पता होगा। ये सारे स्टेप्स अच्छे से फॉलो करना एंड डो को नॉर्मल रोटी के आटे की डो की तरह ही मलना है। तो डो जो है वो मेरा रेडी हो चुका है। Let's prepare goitha now. तो पाम पे मैंने लिया है थोड़ा सा आटा, इसे राउंड एंड फ्लैट बनाने के बाद मैं इसे फिलिंग करूँगी मिक्सचर के साथ। तो गोईठे की थिकनेस आप देख सकते हैं वो कितनी फ्लैट एंड राउंड है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच मिक्सचर। तो मिक्सचर को गोईठे में ऐड करते समय बहुत ही ध्यान से ऐड करें, नहीं तो गोईठा फट सकता है। अब मैं इसे जेंटली प्रेस करूँगी और जो भी एक्स्ट्रा मिक्सचर है उसे निकाल दूँगी। तो ये सारी प्रो टिप्स मेरी मदर इन लॉ की है। अगर आप इन सारी टिप्स को अच्छे से फॉलो करोगे तो गोईठा आपका एकदम परफेक्ट बनेगा। आपको नॉर्थ इंडियन गोईठे की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड अगर आपने मेरे YouTube channel को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो गोईठा बनाते समय आप हमेशा ये चीज़ याद रखें कि गोईठे को कभी भी फुल बंद नहीं करना है, इसे जेंटली प्रेस करना है एंड जो भी एक्स्ट्रा मिक्सचर है उसे निकाल देना है। थोड़ा सा गोईठा जो है वो ओपन होना चाहिए। तो मैंने सिर्फ चार गोईठा बनाया है, बट इस प्रपोर्शन के साथ अगर आप गोईठा बनाएंगे तो आपके कम से कम एट टू नाइन गोईठे आराम से बनेंगे। अब मैंने लिया है आधा पानी से भरा हुआ प्रेशर कुकर एंड उसमें डाल रही हूँ दो से तीन चम्मच सॉल्ट। इसमें मैंने मेरे सारे गोईठे रख दिए हैं और इसे प्रेशर कुक करूँगी मैं फॉर थ्री विसल्स।
तो Goithaa बनाते समय पानी हमेशा आपके कुकर को ख़राब करेगा, पर इतनी टेस्टी रेसिपी के लिए तो इतना बनता है। तो इस फेस्टिव सीज़न आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें एंड मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको कैसी लगी। तो मेरा Goithaa जो है वो एकदम परफेक्ट बना है। तो हम Goithaa हमेशा घर पर टमाटर की चटनी के साथ एंजॉय करते हैं। अगर आपको उस चटनी की भी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताना।
सो Goithaa जो है मेरा वो अंदर से एकदम परफेक्टली कुक हो चुका है। So thank you for watching this video and please do subscribe my channel. See you in my next video.